Welcome student, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास 10 के गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी रखेंगे जो हर साल के पेपर में आता है, इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए। तो पहला क्वेश्चन आज का है, ज्ञात कीजिए कि दो बहुपद, आपका लिखा है ज्ञात कीजिए दो जो है बहुपद यक्स का cube plus four x square minus three x minus अट्ठारह का एक शून्यक है अथवा नहीं। तो आपको बताना है यह जो दो है क्या इसके शून्यक है या नहीं है, तो इसका आप हल करेंगे और पता करेंगे शून्यक है या नहीं है। तो सबसे पहले x का cube plus four x square minus three x minus अट्ठारह को यहाँ से नीचे आपको उतार लेंगे। उसके बाद x की जगह पे दो रखेंगे, या जब दो दिया है तो x के जब दो रखेंगे, तीन रखेगा दिया रहता तो तीन रखते, चार दिया रहता तो चार रखते, तो x पर दो रखने पर अब जहाँ यहाँ x जहाँ जहाँ दिखाई दे रहा उसके स्थान पर x के जगह पे दो रखेंगे। अब ये x का क्यू है तो अब हो जाएगा दो का क्यू हो जाएगा, प्लस आपको उतर जाएगा, चार उतार देंगे, x के जगह दो का स्क्वायर हो गया, माइनस उतर गया, थ्री उतर गया, x का मान दो हो गया, माइनस उतार देंगे, अट्ठारह उतर गया। कितना आसान है, x के जगह पे दो रखना था, x के जगह पे दो यहाँ पे पुट कर दिया गया है। अब दो का गुणा तीन बार करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ, आपका दो का घन जो है आठ होता है, प्लस यहाँ उतार देंगे, चार उतार देंगे, दो का वर्ग, दो का वर्ग क्या होता है तो चार होता है, माइनस उतार देंगे, दो तीन आपका छः हो गया, माइनस आपका अट्ठारह हो गया। उसके बाद से फिर आठ को उतार देंगे, चार में चार का गुणा करेंगे तो सोलह हो गया, माइनस छः हो गया, माइनस अट्ठारह हो गया। अब यह हो जाएगा आपका, आप यहाँ पर अट्ठारह यह है, उसके बाद सोलह, सोलह है आपका, सोलह में छः जगह आपका दस, दस में आठ जोड़ेंगे अट्ठारह, अट्ठारह में से अट्ठारह का चला गया आपका क्या जाएगा आपका जीरो। जब जीरो आ जाएगा तो जानिएगा इसमें बहुपद है, अगर जीरो नहीं आता है तो उसका बहुपद का शून्यक नहीं है। तो नीचे लिख देंगे आपका यहाँ पर अतः दो बहुपद यक्स का cube plus four x square minus three x minus अट्ठारह का एक शून्यक है। तो समझ में आया होगा, जब अगर शून्य आ जाता है हल करने पर आंसर शून्य आता है तो शून्यक मानेंगे, और शून्यक नहीं आ, मतलब शून्य नहीं आता है तो शून्यक नहीं मानेंगे, तो यह शून्यक है। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे आपका, यदि बहुपद यक्स का square plus four x plus दो ए के शून्यक अल्फा तथा दो बटा आपका अल्फा है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे जो दिया गया एक समीकरण दिया गया द्विघात समीकरण के रूप में है, और एक शून्यक जो है अल्फा है और दूसरा शून्यक आपका दो बटा आपका अल्फा है। तो सबसे पहले समीकरण उतारेंगे x का square plus four x plus two a बराबर जीरो, यहाँ शून्यक जब दिया रहेगा तो जीरो कर दीजिए। उसके बाद से तुलना कर लीजिए, किससे तुलना करेंगे आपका a x square plus b x plus c बराबर जीरो से क्या करेंगे तुलना करने पर। ए का मान कितना है तो ए का मान वन है, बी का मान कितना है तो चार है, सी का मान कितना है तो आपका टू ए है। तो समझ में आया होगा, यहाँ ए का मान यहाँ वन छिपा हुआ है, अब बी का मान चार है और सी का मान क्या है आपका टू ए है। अब एक सूत्र होता है मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल का सूत्र होता है सी बटा ए होता है। मूलों का गुणनफल सूत्र क्या होता है सी बटा ए। तो यहाँ मूल जो है आपका दो दिया गया है, पहला एक अल्फा है और दूसरा जो दिया है दो बटा आपका अल्फा है। अब यहाँ पे गुणनफल कर देंगे तो अल्फा पहला मूल हो गया और दो बटा अल्फा जो दूसरा मूल हो जाएगा और यहाँ बराबर कर देंगे। सी का मान कितना है तो टू ए है तो आप टू ए लिख देंगे और ए का मान, ए का मान वन है तो यहाँ ए का मान वन रख देंगे और इस अल्फा से इस अल्फा को काट देंगे, क्या बचेगा आपका दो, दो बराबर टू ए। अब नीचे वन को, अब नीचे वन है तो इसको छोड़ सकते हैं या एक से भाग करेंगे तो आपका टू ए ही रहेगा। फिर लिखेंगे टू ए बराबर आपका दो, तो ए बराबर क्या हो जाएगा दो को नीचे भेज देंगे, दो से दो कट गया, ए बराबर कितना गया आपका वन। तो समझ में आ गया होगा ए का मान वन कैसे आया। बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन हर साल के पेपर में आता है, इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे अन्य बच्चे भी इसको और आपके दोस्त जो भी हों अच्छे से इसको समझ लें और अच्छे से पेपर में लगा दे क्वेश्चन को। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आ गया। ऐसे क्वेश्चन हमेशा पेपर में आता है। वह द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिनने जिन जिसके शून्यक करणी दो प्लस तीन और करणी दो माइनस तीन है। तो यहाँ पे जो है वह द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप अल्फा बराबर नोट कर लेंगे। अल्फा बराबर कितना दिया है करणी में दो प्लस तीन, तो अल्फा बराबर करणी दो प्लस तीन लिख देंगे। और दूसरा जो है आपका है बीटा बराबर करणी दो माइनस आपका तीन हो जाएगा। द्विघात बहुपद बनाने का नियम, तो द्विघात बहुपद बनाने का नियम सूत्र होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta बराबर जीरो होता है। यह द्विघात बहुपद बनाने का नियम होता है। इसके बाद एक्स स्क्वायर को उतार देंगे, माइनस को उतार देंगे। अल्फा, अल्फा का मान कितना है तो अल्फा का मान जो दिया है करणी में दो प्लस तीन है और बीटा का मान करणी दो माइनस आपका तीन है, तो यह अल्फा हो जाएगा करणी दो प्लस तीन और ये आपका हो जाएगा करणी दो माइनस आपका तीन। यह किसका मान है तो अल्फा का मान, यह किसका मान है बीटा का मान, बगल में आपका यक्स हो गया प्लस हो गया। यह किसका मान है तो अल्फा का मान, यह किसका मान है तो बीटा का मान, बराबर क्या हो गया आपका जीरो हो गया। उसके बाद से यहाँ देखेंगे तीन से तीन को काट देंगे, अब क्या बचेगा करणी दो, करणी दो बचा, तो करणी दो करणी दो कब हो रहा है तो आपका दो करणी दो हो जाएगा। एक यहाँ पे वन छिपा है और एक यहाँ वन छिपा है, तो एक एक जोड़ लेंगे आपका दो करणी दो हो जाएगा, बगल में यक्स हो गया। ये ध्यान से देखेंगे तो सूत्र हो गया एक कोष्टक में होता है ए प्लस बी, दूसरे कोष्टक में होता है ए माइनस बी, तो फार्मूला होता है A square minus B square. तो यहाँ एक जगह पे करणी दो दिया है और बी के जगह पे तीन दिया है, इसलिए A square minus B square, तो एक जगह पे करणी दो का स्क्वायर, बी की जगह पे आपका तीन का स्क्वायर आपका हो जाएगा। उसके बाद से लिखेंगे आपका एक्स स्क्वायर को उतार देंगे, माइनस उतर गया, दो करणी दो उतर गया, आपका यक्स उतर जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसके वर्ग से करणी हट जाता है। देखिए वर्ग से करणी का हटा, वर्ग से क्या करेंगे, करनी को हटा देंगे, अब दो हो जाएगा, माइनस उतर गया, तीन का वर्ग कितना होता है, नौ होता है, बराबर आपका क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर आपका एक्स स्क्वायर उतर गया, माइनस दो करनी दो एक्स हो जाएगा, दो में से नौ घटा दीजिए तो दो में से नौ आपको जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस आपका सात हो गया, बराबर क्या हो गया आपका जीरो हो गया। कितना आसान है, द्विघात बहुपद निकल गया। तो समझ में आ रहा होगा। अब इसी तरह आपका एक और क्वेश्चन दिया है, अल्फा तथा बीटा ऐसे बहुपद के शून्यक है जिसमें अल्फा प्लस बीटा का मान दे चुका, अल्फा प्लस बीटा का मान दिया है माइनस छः और अल्फा इंटू बीटा का मान दिया है पाँच, तो बहुपद ज्ञात कीजिए। तो बहुपद ज्ञात करेंगे तो पहले लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस छः और अल्फा इंटू बीटा बराबर आपका पाँच। उसको द्विघात बहुपद बनाने का नियम लिखेंगे, x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta बराबर जीरो। ये द्विघात बहुपद बनाने का क्या है, फार्मूला है। फिर एक्स स्क्वायर को उतार देंगे, माइनस उतर जाएगा, अल्फा प्लस बीटा का मान कितना दिया है तो माइनस दिया है, माइनस छः, माइनस माइनस छः उतार देंगे, बगल में एक्स हो गया, प्लस आपका अल्फा बीटा का मान पाँच है, फिर माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस आपको हो जाएगा। अब छः में एक्स का गुणा करेंगे, छः एक्स हो गया प्लस पाँच बराबर जीरो, ये किसका मान आ गया तो एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस पाँच द्विघात बहुपद हो गया। कितना आसानी में सीधे अल्फा प्लस बीटा के जगह पे माइनस छः रखना है और अल्फा इंटू बीटा के जगह पे आपको पाँच रखना है। अब अगला क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आ गया, यह क्वेश्चन हमेशा पेपर में आता है। यदि अल्फा तथा बीटा बहुपद दो x square plus three x plus पाँच के शून्यक हैं तो अल्फा प्लस बीटा बटा अल्फा इंटू बीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले द्विघात बहुपद को उतारेंगे, दो x square plus three x plus पाँच बराबर जीरो, तुलना करेंगे A x square plus B x plus C बराबर जीरो से क्या करेंगे, तुलना करेंगे। ए का मान क्या है, दो है, बी का मान तीन है, ए का मान ये देखेंगे एक सामने तक ये दो है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर मिला छोड़ देते हैं, बी का मान तीन है, एक्स एक्स मिला छोड़ देंगे, सी का मान पाँच है, तो ए का मान दो, बी का मान तीन, सी का मान पाँच है। अब सूत्र होता है अल्फा प्लस बीटा का सूत्र होता है माइनस बी बटा ए, अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है माइनस बी बटा ए, माइनस उतार देंगे, बी का मान तीन है, देखिए बी का मान तीन हो गया, ए का मान आपका दो गया, तो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना आ गया माइनस तीन बटा आपका दो आ गया। और उसके बाद से अल्फा इंटू बीटा, ध्यान दीजिए नीचे जगह नहीं इसलिए ऊपर लिख रहे हैं, अल्फा इंटू बीटा के जब सूत्र होता है सी बटा ए होता है, क्या होता है सी बटा ए होता है। है इसके बाद से अल्फा इंटू बीटा सी का मान, सी का मान पाँच है तो सी का मान पाँच रख देंगे और ए का मान जो है दो है तो पाँच बटा दो आ गया। तो समझ में आ गया होगा। अब किसका मान पूछ रहा है तो अल्फा प्लस बीटा, देखिए अल्फा प्लस बीटा बटा अल्फा इंटू बीटा, इसको नोट करेंगे alpha plus beta alpha into beta. अब यह अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है तो माइनस तीन बटा दो, देखिए माइनस तीन बटा ये दो जो है इसके स्थान पर माइनस तीन बटा दो रख देंगे और इसका मान पाँच बटा दो है। अब यह दो से दो को आपको काट सकते हैं, कितना आएगा माइनस तीन बटा पाँच, आपका क्या हो गया आंसर हो गया। तो यह द्विघात समीकरण का एकदम आईएमपी क्वेश्चन था। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे। वर्ग समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो का विविक्तर ज्ञात कीजिए।
यह वर्ग समीकरण भी कह सकता है पेपर में, और नहीं तो द्विघात समीकरण। वर्ग मतलब दो घात, वर्ग समीकरण द्विघात समीकरण को ही कहा जाता है। तो थ्री एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस सिक्स का विविक्तर ज्ञात करना है तो सबसे पहले थ्री एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो को यहाँ से नीचे उतार लेंगे। उसके बाद से द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C by zero से तुलना करेंगे। यह द्विघात समीकरण होता है, A x square plus B x plus C by zero से आप क्या करेंगे, तुलना करेंगे। ए का मान कितना है तो तीन है, बी का मान कितना है तो माइनस चार है, सी का मान कितना है तो माइनस छः है। तो ए का मान तीन, बी का मान माइनस चार और सी का मान माइनस छः है। तो विविक्तर का सूत्र होता है B square minus four A C. देखिए कितना आसान है, विविक्तर का सूत्र क्या होता है, डी बराबर B square minus four A C, ये विविक्तर का सूत्र है। एक नंबर के क्वेश्चन हमेशा ये पेपर में विविक्तर पूछा जाता है। उसके बाद बी का मान, बी का मान कितना है तो माइनस चार, तो माइनस चार का आपका वर्ग हो जाएगा, माइनस हो गया फोर उतर जाएगा। ए का मान तीन है, सी का मान क्या है माइनस छः है। तो माइनस का वर्ग जब करेंगे तो प्लस हो जाता है, चार का वर्ग क्या हो जाएगा सोलह, तो सोलह हो जाएगा। माइनस माइनस मिल करके आपका प्लस हो गया, चार में तीन का गुणा करें बारह, बारह में छः का गुणा करेंगे तो बहत्तर, बहत्तर में सोलह जोड़ लेंगे अट्ठासी, तो यहाँ विविक्तर कितना आ जाएगा आपका अट्ठासी होगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, समझ में आ गया होगा। पहले आपका द्विघात समीकरण से तुलना करेंगे, ए का मान, बी का मान और सी का मान निकालेंगे, और उसके बाद से सूत्र में B square minus four A C के सूत्र में भर करके उसको सॉल्व कर देंगे, आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन जानेंगे, ये मोस्ट I am P question ये भी है, ये भी कई साल के पेपर में आ चुका है। यदि यदि अल्फा तथा बीटा आपको समीकरण x square plus P dash x plus Q बराबर जीरो के मूल हो तो alpha square beta plus beta square alpha का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले जो है x square plus P dash x plus Q बराबर जीरो, आप ये समीकरण को नीचे यहाँ उतार लेंगे। उतारने के बाद से द्विघात समीकरण से तुलना करेंगे, A x square plus B x plus C बराबर जीरो से क्या करेंगे आपका तुलना करने पर। अब यहाँ ए का मान कितना है तो ए का मान यहाँ वन है और यहाँ बी का मान आपका पी डैश है, याद रखिएगा यहाँ बी का मान जो है पी डैश है और सी का मान क्या है तो क्यू है। तो यहाँ पे ए बराबर वन हो गया, यहाँ वन छिपा है, इसके आगे वन छिपा रहता है, तो ए का मान वन हो गया, बी का मान आपका पी डैश हो गया, सी का मान आपका क्यू हो गया। उसके बाद से आपका किसका मान पूछा है तो alpha square beta plus beta square alpha का मान पूछ रहा है। तो यहाँ पे पहले दो मान निकालना पड़ेगा, मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल निकालना पड़ेगा। तब यहाँ पे लिखेंगे मूलों का योगफल मतलब अल्फा प्लस बीटा, इसको कहते हैं मूलों का योगफल। सूत्र क्या होता है माइनस बी बटा ए, किसका सूत्र है यह, मूलों का योगफल का सूत्र होता है माइनस बी बटा ए। तो यहाँ देखेंगे बी का मान क्या है तो बी का मान पी डैश है, क्या है पी डैश है। अब यहाँ पे जो है माइनस लिख देंगे और बी के जगह पे पी डैश लिख देंगे। ये किसका मान भरे हैं तो बी का मान है। और ए का मान कितना है तो ए का मान वन है, नीचे वन है तो इसको वन को नीचे अगर वन है तो इसको छोड़ सकते हैं, क्या आ जाएगा आपका माइनस पी डैश है। कितना आया मूलों का योगफल कितना आया तो माइनस पी डैश आया। अब यह अल्फा इंटू बीटा का सूत्र क्या होता है तो सी बटा ए होता है। अल्फा इंटू बीटा का सूत्र क्या होता है सी बटा ए। सी का मान क्या है तो सी का मान आपका क्यू है, ए का मान क्या है वन है। अब नीचे वन है तो इसलिए वन को भी छोड़ सकते हैं, आपका क्या होगा क्यू हो गया। अब क्या है, अब इसके बाद से आपका जिसका मान पूछा जा रहा था अब इसको नोट करेंगे, alpha square beta plus beta square alpha. अब इसको नोट कर लेंगे।
इसके बाद से दोनों में ध्यान से देखेंगे कॉमन, कॉमन क्या दिखाई दिया तो दोनों में कॉमन है आपका अल्फा इंटू बीटा कॉमन है। अल्फा इंटू बीटा जब कॉमन ले लेंगे तो अल्फा प्लस बीटा हो गया। अल्फा इंटू बीटा का मान क्या है तो आपको क्यू हो गया, और अल्फा प्लस बीटा का मान क्या है माइनस पी डैश है। क्या है माइनस पी डैश, क्योंकि इसके ऊपर आप लोग को निकाला गया, देखिए आपका पी डैश है और ये आपका क्यू है। अभी अब माइनस में जब इसको गुणा करेंगे तो पी माइनस आगे लिख देंगे, पी डैश आपका क्यू, क्या लिख सकते हैं पी डैश क्यू। अब बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि यह क्वेश्चन जो है पेपर में कई साल आया है, इसलिए इसे अच्छे से आप लोग तैयार कर लीजिए। अब अगला प्रश्न जानेंगे। द्विघात समीकरण three x square minus two करने में सिक्स एक्स प्लस टू बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ मूल ज्ञात करने के लिए क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले समीकरण को उतारेंगे थ्री एक्स स्क्वायर माइनस दो करने में सिक्स एक्स प्लस दो बराबर जीरो, यहाँ से क्वेश्चन को उतार लेंगे। अब तुलना किससे करेंगे तो A x square plus B x plus C बराबर जीरो से क्या करेंगे तुलना करने पर ए का मान, ए का मान कितना है तो ए का मान तीन है, बी का मान क्या है तो माइनस दो करनी में सिक्स है, तो माइनस दो करनी में सिक्स है, सी का मान क्या है तो सी का मान आपका दो है। समझ में आ गया होगा, ए का मान तीन है, बी का मान माइनस दो करनी में सिक्स है और सी का मान आपका दो है। अब सूत्र होता है सीधरा चार सूत्र, यक्स बराबर होता है minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A. ये किसका सूत्र है तो सीधरा चार सूत्र है, याद रखिएगा minus B plus minus under root B square minus four A C upon क्या होता है टू ए। अब यहाँ पे बी का मान भरना है, फिर यहाँ बी का मान भरना है, ए का मान भरना है, सी का मान भरना है और यहाँ ए का मान भरना है। अब भर करके हल करेंगे तो मूल हमारा मालूम हो जाएगा। तो अब यहाँ बी का मान भरेंगे, यहाँ पर बी का मान, यहाँ ए का मान, सी का मान, यहाँ ए का मान। तो याद करिए ए का मान तीन भरेंगे, बी का मान क्या भरेंगे माइनस दो कानी में सिक्स भरेंगे और सी का मान आपका दो भरेंगे। तो x बराबर माइनस, ये b का मान बताया गया है माइनस दो करनी में सिक्स भरना था, प्लस माइनस, ये माइनस दो करनी में सिक्स का स्क्वायर हो गया, माइनस हो गया, फोर हो गया, ए का मान तीन है, सी का मान दो है, बटा दो, ए का मान तीन था। तो समझ में आ गया होगा अब ये किसका मान भरे हैं तो बी का, यहाँ बी का मान, ए का मान, सी का मान, यहाँ पर आपका ए का मान। उसके बाद से आपका माइनस माइनस मिलके प्लस होगा, दो करनी में सिक्स हो जाएगा, प्लस माइनस, यहाँ देखिए दो वर्ग से माइनस हटेगा, दो का वर्ग चार होगा, वर्ग से करनी हट जाएगा तो चार गुणे छः, दो का वर्ग चार, वर्ग से करनी हटेगा तो चार गुणे छः, यहाँ का चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, आपका चौबीस हो जाएगा, बट आपका छः हो गया। उसके बाद से आपका छः चौक को छः में चार का गुणा करें चौबीस हो जाएगा, चौबीस में से चौबीस घट जाएगा, नीचे आपका छः उतार देंगे, चौबीस में चौबीस गया करनी जीरो हो गया। जब करनी जीरो का मान आपका जीरो होता है इसको छोड़ देंगे। अब एक्स बराबर क्या हो जाएगा आपका बचेगा दो करनी में सिक्स बटा सिक्स हो जाएगा आपका। अभी दो से छः को काटेंगे, दो एक कम दो एक कम दो, दो तीन छः आपका हो जाएगा, करनी में आपको ऊपर सिक्स बटा नीचे क्या हो गया तीन। समझ में आ रहा होगा आपका कितना आसान क्वेश्चन आपका यहाँ आ गया। अब यहाँ पे जो है करनी जब खत्म हो गया, करनी चौबीस में से चौबीस निकल गया तो जीरो हो गया, करनी जीरो का मान शून्य होता है, शून्य को छोड़ देंगे, प्लस माइनस सब खत्म।
अब दो से छः को काटे आपका तीन हो गया, तो नीचे ले जाता मूल आपका क्या हो जाएगा, करनी में सिक्स बटा थ्री कामा सिक्स बटा आपका थ्री होगा। क्यों यहाँ दो बार लिख रहे हैं, क्योंकि द्विघात समीकरण है, इसलिए द्विघात समीकरण में मूल कितने होते हैं, दो होते हैं, इसलिए दो बार इसको लिखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें एक ही मान आया, लेकिन जब द्विघात है तो इसलिए इसको एक ही मान को दो बार लिखा जाता है। तो समझ में आया होगा आज का जो क्वेश्चन था द्विघात समीकरण का महत्वपूर्ण प्रश्न था। तो यह वीडियो को आप लोग पूरा देख लीजिए और इसको शेयर भी कीजिए, जिससे आपके दोस्त जो भी हैं इस द्विघात समीकरण के सभी क्वेश्चन को अच्छे से समझ लें। अब कल जो है द्विघात समीकरण या पूरे मिक्स क्वेश्चन को बना करके एक पेपर बना करके आपको अच्छे से बता करके कल वीडियो अपलोड किया जाएगा, तो उस वाले वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। और यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।